हेई नमश्याद दोस्तों आपसे भी का और नहीं वीडियो में स्वागत है तो आज की वीडियो में यहां पे बताने वाला हूँ Redmi Note 5 यूजर्स के लिए है तो प्रो के लिए नहीं है Redmi Note 5 यूजर्स है उनके लिए एक और नई अपडेट आ गई है जी हां तो MIUI 9.5.9.0 की एक नई अपडेट आ गई है Redmi Note 5 यूजर्स के लिए जो की इंडियन वेरियंट है Redmi Note 5 का सकते हैं जो की चाइना वेरियंट है Redmi 5 प्लस का तो उसके लिए आपको यहां पे लेटिस्ट अपडेट देखने को मिल जाती है 9.5.9.0 जो के अभी आपको एड न्यूस यह है कि मेरा एडशन्स डिसेबल हो गया है तो जिन जिन लोगों को नहीं पता है इसका मतलब कि मुझे इस वीडियो से कोई भी वीडियो से आने आली फ्यूजर्स में अर्णिंग कुछ भी नहीं होगी और आपको एड़ करी नहीं देखने को मिलेंगे तो य आपको नई न्यूस आपको देखने को वहाँ पर मिल जाएगी तो प्लीज अगर थोड़ी हैल्प कर सको आप लोग तो वहाँ पर जाके थोड़ा भूट आप पढ़ लीजए वहाँ पर आर्टिकल्स आपको कई सारे देखने को मिल जाएंगे बहुत सारी मेहनत कर रहा हू यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी थोड़ी बहुत हेल्फ हो जाएगी मेरी इससे उसके लावा मैंने Amazon का भी लिंक दे रखा है वहाँ पे आप कुछ भी बाई करिए Amazon से कुछ भी चीज बाई कर लीजिए मेरी इस लिंक से तो थोड़ा बहुत मुझे वहाँ पे मदद भी मिल जाएगी अगर आप इस तक कर पाएंगे तो मेरी लिए बहुत ही अच्छी बात होगी और थोड़ा बहुत थोड़ी सी हेल्फ बस चाहिए मुझे और कुछ नहीं और मैं आप साथ इती तरीके से बना रहूगा। चली वहाँ पंधा देता हूँ कृथ तो यहां पर मैं आपको दिखा दूं तु चेंज लोग देख लेते हैं सबसे पहले change log में आपको देखने को मिलता है कि full screen gesture जो आपके थे वो work नहीं कर रहे थे सही से तो ये full screen gesture जैसे आप देख सकते हैं मैं अभी इसको यहाँ पर work कर रहा हूँ तो ये इस तरीके से यहाँ पर आपके work नहीं कर रहे थे तो उसको optimize किया गया है और fast बना दिया गया है कि तुरंत ही आप करेंगे और तुरंत ही यहाँ पर आपका काम करने लगेगा तो उसको यहाँ पर fix किया गया है उसके बाद है fix fingerprint copy wasn't updated तो ये कुछ fingerprint का है fingerprint से copy जो थी उसकी वो update नहीं हो रही थी तो उसके related कुछ यहाँ पर यहाँ पर यह आपको bug था जिसको fix कर दिया गया है उसके बाद है the icon and the battery level weren't always displaced constantly यानि आपका जो icon था battery level वाला वो कभी-कभी आपका गायब हो जा रहा था वो सही से दिखा नहीं रहा था तो उसको भी यहाँ पर fix कर रहा है इन लोगों ने उसके अलावा है कि notification didn't work for dual apps तो आपके जो dual apps हैं तो उसका notification यहाँ पर work नहीं कर रहा था जैसे आप dual apps अगर आप जानते होंगे कि एक phone में दो WhatsApp चला सकते यानि कोई भी application आप दो चला सकते हैं तो उसको वहाँ पर notification आपको नहीं मिल रहा था तो उसको भी यहाँ पर fix किया गया है तो उसका भी यहाँ पर fix मिल जाता है overall यह अच्छी update है और I think यह आपकी आखरी update होगी MIUI 9 की क्योंकि जिन जिन का phone शायद से यह आखरी update हो सकती है क्योंकि MIUI 10 का यहाँ पर काम चालू हो गया है May भी मैंने आपको काया कुछ confirm नहीं है लेकिन यह शायद हो सकती है तो उसको update कर लो overall काफी अच्छी update होगी link का आपको description मिल जाएगा अगर आपके पास update नहीं आई है तो आप यहाँ पर link से कर सकते हैं description में link दे दूँगा वरना आप अपने अपडेटर आप में भी जाके चेक कर लीजे वहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा तो अगर वीडियो पसंद आई तो थोड़ी बहुत help कर दीजे description में जाके link से Amazon से कुछ भी भाई कर लीजे या मेरी website पर भी चले जाएए वहाँ पर आपको कई सारे article मिल जाएंगे share भी कर दीजे वीडियो को तो मैं मिलता हूँ आपको इसी तरीके के नई वीडियो में Redmi Note 5 Pro के लिए बहुत सारी में वीडियो लेके आने वाला हूँ बहुत सारे question है लोगों के पिछली वीडियो में डूल वोल्टी वाले में तो सब में लेके आने वाला हूँ तो मैं मिलता हूँ आपको नई वीडियो में अगर आपका साथ रहा इसी तरीके से तो चब तक जैहिंद बंद मातरम बाइबाई